इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए टीम इंडिया के सफलतम कपतानों में से एक रहे दिगज क्रिकेटर महेंदर सिंग धोनी लंबे समय से मैदान से बाहर है माही के करोर चाहने वाले हैं, उन्हें एक बार फिर ब्लू जर्सी में देखना चाते हैं सभी के जहन में एक ही सवाल तैर रहा होगा की आखिर धोनी कप वाफिसी करेंगे हाला की इसी बीज उम्मीद की एक किरन दिखाई दी है लेकिन सायद दुनिया के बेहतरीन विकेट कीपर बल्ले बाच धोनी भारतिया टीम नहीं बलकि किसी और दलकेवाद खेलते दिख सकते हैं धरसल अगले साल यानी 18 मार्च और 21 मार्च 2020 को वर्ल्ड एलेवन और एसिया एलेवन के बीच मैच खेले जाने हैं इन ही दो मुकाबलों के लिए बांगलादेश क्रिकेट बोर्ड ने BCCI से महेंदर सिंग धोनी साइच साथ खिलाडियों को देने की अनुमती मांगी है 200 कप के बाद धोनी ने कोई अंतराष्ट्य मैच नहीं खेला है धोनी के भविस्ते पर कोई इस परश्रता फिलाल नहीं है क्योंकि ना तो उन्होंने खुद को फिर से भारत के लिए खेलने के लिए उपलब्द कराया है और ना ही उन्होंने अपने सन्यास के बारे में इन दिन में ही बांगले देश पारी और 103 रनों से मात दी थी इसके बाद कोलकाता में भी भारत ने बांगले देश को मात दे कर दो मेचों की टेश श्रीज 2-0 से अपने नाम कर ली तो दोस्तों इस खबर में अभी के लिए बस इतना ही आप धोनी की वापसी के बारे में क् बताएं साथी साथ वीडियो को लाइक करें और जादा जादा शेयर करें धन्यवाद